वाहिगुर्जी का खाल्सा वाहिगुर्जी की फते आज दे साड़े दो विशे पहला विशा बारा माँ इसनू असी हेडिंग देता है नीचर्ज वाच कुदरत देखना या कुदरत पेखना और दूसरा साड़ा विशा आज दा मोडरन मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स इन गुरुगर्ण सहेव जितो दक बारा माँ दा विशे दी गल है किसे भी धरम दी बावना नू जिन्दा रखना बड़ा उख है और समेधी चालनल दर्मा विच अक्सर पतन आजन्द है धरम राई या मजब राई या रिलिजन राई जीवन नू चंगेरा बनाना हर मुनिक दा उदेश हुन्द है या होना चाहिद है और इस कारज देले जिन्दगी देवेच या इस जीवन देवेच हर पल हर गड़ी हर दिन हर महीना उस परमात्मा दे लेखे लान दी गाल या उस परमात्मा दी फीलिंग्स दी उस परमात्मा नू याद करन दी गाल जेड़ी है या लोड पैन दी है और बारा मा इस से वाशे दा प्रगटावा है ये बानी संसार दी असलियत इस युनिवर्स दी जेड़ी असलियत है इसनू बेयान कर दी है गुरु गरंद साहब दे विच दो बारा मा है गे एक गुरु नानक साहब दा लिख्या है और एक गुरु अर्जन साहब जीदा लिख्या है गुरु नानक साहब जीदा जेड़ा बारा मा है उसनू राग तुखारी विच है उनू बारा मा तुखारी कहन देने और गुरु अर्जन साब दा वलनों जड़ा लिख्या गया है और राज माज राग विच है ए बारा महीने ने जिमें इंगलिश दे विच जनुरी टू डिसंबर है इसे तरह पुराने जड़े साब दे नाल चेत तों लेके फगण तक चेत जड़ा महीना ये मारिच दे हाफ तों लगबग मारिच दे अद तों शुरू हुन दै चेत ये विसाख जेट हाड सावन बादों अस्सू उन कत्तक परसों कत्तक चड़या से फिर मगर पो माग फगण एक बारा महीने ने उस परमात्मा दे मिलाप लई अध्यातमक्ता नो समझावन लई समाजक तोरते मनुखी रिष्ट्या नो मनुखी इंस्टेंसिस दे के या कह लिए उनना दे सभाव नो लेके समझाया गया के इना बारा महीने दे वेच मनुखनू हर पल, हर गड़ी, हर दिन, हर महीने किस तरह इस दुनिया दे वेच किस सभाव नाई या किस तरीके नाल विचर ना चाहिए कुदरत दी गल है इस बानी दे वेच क्योंकि कुदरत हर पल, हर गड़ी, हर दिन और समेह अनुसार, wisdom अपना जढ़ा रतारा और अलगज भूपा दे विक साथे सामने लिया हुझ दिया है और उस समेह अनुसार और नुसार, अपनी जिंदगी दे सभारनो या जिंदगी दे जढ़ा रहन सान है उस दा बदलाव भी कसतना करनाचही दे इस मेन जड़ाए बारा मा जड़ी बानी ऐस देविच दस्या गया है इस लेक्चर नू करन लई इस विशे नू करन लई साधे विच प्रोफेसर मंजीत कोर जी ने जड़े अमरसरतों उथे शहीद मिश्नरी कॉलेज है उस विचे प्रोफेसर ने भैंजी गुरुबत दी गुरुबानी दी बहुत नौलेज है भैंजी नू और प्रोफेसर साब सिंग ते काम ते जिननने प्रोफेसर साब सिंग जिननने गुरुगन सहवदापूरा जो टीका कीता हुए उस दे उते बैंजी पी एचडी कर रहे ने तो मैं प्रफेसर मंजीत जीनों बेंती करांगा कि आज दे इस विशे बारे आप जीना ले गाल करन जी आओ जी प्रफेसर वाह गुर्जी का खालसा, वाह गुर्जी की फते जी मिके वीर जी ने मेरे विशे दे बारे आप जीनों उदासी दिता है कि मेरा अज़दा बोलन दा विशा है बारा माँ बारा माँ दे सिरलेखतों ये गालसा नो कलियर हो जान दी है कि बारा महिन्या दे बारे इदे विच जानकारी अंकित है 12 मां लोक काव दा एक रूप है जड़ा आम लोकाव नीए पाशा दे विच गाणिया जान्यान जान्ता सी जिन्नु लोक बड़े सरल पाशा दे विच समझ सकते सान इस लोक काव दे विच बहुत सारे 12 मां जड़ लिखे मिल देने जे करे दे पिशोकरवाल ते आनमारी ये ते कवी काली दास दा रितू बहार जेरा बारा महिने है एदा पहला रूप खट रितू होंदा है खट रितू जा रितू बहार रितू दो पावे रूत ते शे रूता मनिया गया ने बारा महिनेया नू दो दो महिनेया दी एक रूत बनाके उनना नू शे रूता दा नाम दिता गया जिननू संस्कृत पाशा दे वेच खट रितू किया गया ये जरियां शेर उताने इना विच चेततों लेके फर्गन दे महिने तक फगन दे महिने तक दो-दो महिने करके जिमें चेतते विसाख दे विच बसंत रूत दा अगाज उन्दा है अगे जेड ते हाड दे विच ग्रीकम जरी पार गर्मी दी रूत है ओ शुरू हुन्दी है सावन ते पादरों दे महिने दे विच जरी बरसात जां बर्खा रूत है ओ शुरू हुन्दी है असूते कते दे विच असूते कतक दे महिने दे विच सरदरूत दी शुरुआत उन्दी है अगे मगर ते पो दे महिने दे विच हेमंत जरा हेमंत ता पाव है बरफिलियां हवावा जिन्नों असी पो ते माग जिसन्नों असी मगर ते पो केंदी रुत जड़ी है ओ बर फिली पाव के बहुत ठंडी जिनू हेमन्त दा नाम दिता गया है ते अखीर ले दो मिन्ने माग ते फगन दा जो महिन्ना है उसनू पत चार रुत्तू दा नाम जड़ा ए शे रुत्ता ने इना रुत्ता दे अनुसार जड़े कवी सी ओ अपनी कवितानों कलम बंद कर दे सान दो मिन्ने दी एक रुत्तू नदी है ते ए जड़ी रुत्ता ने ए सूरज दे चाल दे अनुसार चल दियाने सूरज दियान जड़ी आ रासा ने जिन्नों आम पाशा दे विच राशियां क्या जन्दा है ओ बारा ने उना दी गिंती बारा है सूरज जड़ों अपनी नवी एक रास्तों जिमें चेत बिकर्मी सम्मत दा पहला महिना चेत है ते जड़ों सूरज चेत दे पहली तरीक दे विच परवेश करदा है उनु संक्रांधी केんだे संक्रांधी दा पंजाबी रूप है संग्रांध पाप के अगले करदे विच जाना उनु संग्रांध के जन्दा है सूरज जड़ों आपने 12 करदे विच घुनदा होया चक्छ लोंदा है कि आम लोकी संग्रात नू पवित्तर मंदे ने संग्रांद ओन्ना लोकां ली पवित्तर है जो सूरज नू अपना देवता मंदे ने जेरे सूरज नू अपने देवता मंदे ने जो दो सूरज अपना पहला कारशड के दुझे कार विच जानदा है ते उदों ओ नवे करदे विच परवेश करदा है ते जेरे सूरज दे ओ पाशक ने सूरज नो अपना इस्ट जा अपना देवता मन देने ओ लोग कुछ समगरी इकत्तर करके एक खास किसम दी पूजा करदेने ओ पूजा दा परपज ए हुंदा है कि जेरा नवा चड़या होया महिना है ओ साधा सारा महिना वदिया लंगे ओ अपने देवते दे अगे बेंती करदेने बागी बहुत सारे व्याफ़ परंजेडे ने ओ लोग मना दे वेच एदे बारे संगरांदे बारे जुड़े होएने कई जरियां कर दियां औरता ने दर्वाजियां वेच तेल रोड दियां ने उस दिन किसे नूँ पैसा बहुत सारे वैंपरमने मेरा ओविशा नहीं प्रंतु जिन्यावी गल्ला ने इसाड़े सिख फलस्वे दे अकॉडिंग कोई भी जरा स्थान उनना नू प्रापत नहीं है क्योंके महा दीवस मूरत पले जिसको नदर करे नानक मंगे दर्सदान किर्पा करो हरे क्योंके थित्ती वार सेवे मुग दगवार थित्ता ते वारा नू ओ सिमर देने जरे मूरक ने प्रंतु गुरु साब ने सानू इना गल्ला दे विचो कड़े है जरी ए बारा मा जरी काव रचना है एक कवी काली दास दी लिखी मिल दी है कवी काली दास दों इलावा अकबर दे समय गंग नादा गंग नादा गंग शवद आया गंग पाट होया है उनने भी बारा मा जरा काव है और संस्कृत पाशा दे विच लिखिया सी अगे पास ने जरा एक महुमद जैंसी होया है उनने पदमावत नाम दी रचना लिखी है ओदे विच एक राणी होई है नाग मती ते ओदा जरा राजा है रतन सैन उनना दोवा दे संजोग दे विजोग दी जरी वारता है ओ उसने बारा महिन्या दे विच जरी है और दर्ज किती है ए दे विच जिरी मेन जिरी गल है कि दो ए दे विच पातर ले जन्दे ने एक जिरा है पती है दुझी पतनी है ते इस रचनादे विच पाव के 12 मां रुपी जिनिया भी रचनावा मिल दिया ने नाइक दी नालो नाइक कानु विशोड़या जन्द है तो जेरा विशोड़ा है ओ पहले मिन्ने तो लेके ग्यारवे मिन्ने तक चलता है ते बारवे मिन्ने विच उन्ना दे विजोग तो उन्ना दा संजोग हुंदा है जरे ग्यारा मीने ने जरे या परकिर्ति दिया बदलाव ने कुदरत दे जरे बदलाव ने उन्ना नू कविया ने ओदे नल मैश कीता है ओदे अनुसार ओदा वर्नन कीता है गुर्मखी जहां पंजाबी दे विच सब तो पहला जरा काव है बारा माँ ओगुर्णानक सहब जी दा रचया होया है जो के तुखारी राग दे विच वर्नन है तुखार दा पाव है ओ इलाका जिते बारिश भी हुंदी है ते जिते गर्मी मी पह जन दी है यह जिरा स्तारा पौडियां दी रचना है ग्यारा सो साथतों पन्ने तों शुरू हुंदी है सिरी गुर्णान साहब जी दे ते लगपग ग्यारा सो दास दे जाके इस रचना दी जड़ी है ओ समापती हुंदी है यह जिरे महिने ने गुरू साथ जी ने कुदरत नू नेड़ेतों देखिया है कुदरत नू नेड़ेतों पेखिया है के कुदरत है की गुरू साथ दा पावनवाक है बलहारी कुदरत वस्या तेरा अंत ना जाई लखिया के मैं बलहार जाना एक उद्रतों जदों गुर्बानी पढ़ देयां ते गुरु साब जी ने बहुत सारे जरे अलंकार ने बहुत सारे जरे एहोजे बिम्ब ने परतीक ने ओ इस बैस्पती दे विचो लेने तू सुन हरना कालिया क्यों वड़ी ए राता राम मशली होँआ जालवसा हिरनी होँआ बनवसा जे नागन होँआ ता तारवसा एहोजे जरे परतीक ने बंसपती दे विचो लेने मनुख दा एक कादर है एक कुदरत है ते एक स्रिस्टी है कादर नू नेड़े तो जानन दे लई सानू कुदरत दे नेड़े जाना पवेगा जिन ना असी कुदरत दे नेड़े हुआंगे ओ ना असी कादर दे नेड़े हुआंगे गुरु साब जी दी जे जदों असी बाणी पड़ दे आ छिपन्ताग्धित जाड़ा हो मताव отвеч कमल 1 फूल 1 जेघंपल जेटशना जानाên सेदेट जेड़ी जाड़ी हों पाणी मतादी जाड़ी जाना नाना चा कवी दीठ जेड़ी जेड़ी हाथ एस कुदरत दे विचों गुरु साब जी ने चुकी है होन जे जो जो रुतां बदल दियाने दो महिने दी एक रुत है तापदी गर्मी केवल दो महिने रहन दी है आतदी जेरी सर्दी है केवल दो महिने रहन दी है रुतां बदलन दे नाल नाल मनोख दिया मनो पामा ते ओधी मांसिक अवस्था बडल दीए जदों असी तपदी गर्मी दे विच बैठे उननिया ते साड़ा हिर्दावी तपड़या उनदा, साड़ा तानवी ते साड़ा मन वी अचानक जदों काले बडल आजान एक पास्यों कालियां के टामा ते ठंडियां हवावा आजन ते साड़ा मन खुशी नाल चुम उठदा है सावन सरसी कामनी चन कमल सिव प्यार मंतन रत्ता साचरांग एकको नाम अदार बिखिया गरंग कुडाविया दिसन सबेशार हर अमरत बूंद सुहामनी मिल सादू पीवन हार यह जरी अमरत दी वर्खा होई है इनों पीके जिमें एक पपी है दे अगे सागर पया है ओ पयासा है सागर दे विचो एक बूंद पानी दी नहीं ले सकदा चुझ परके पी नी सकदा तरसदा पया है क्योंके उन्हों एक सवांती बूंद चाहिदी है ते जदो मोर बबी है बोल दे वेख बदल काले जेरे मोर दे बबी है ने ना चुटते ने किनों वेख के जदो काले बदल वेख देने ते जेरी एक स्रिष्टी दे वेच जेरा एक कुदरत दा पसारा है जहां कुदरत दा द्रिश है ये बंदेनों कुदरत दे नेडे लेके जन दा है कि ओ की है जिनने ए सारा पसारा पैदा कीता है ते गुरु साब जी एस बारा मादा जरा अगाज कर देने ओ मनोख दे करमा तो कर देने गुरु साब जी कहन देने किर्त करम के विशुडे कर किर्पा मिलो राम इक मा अपने बच्चे नूँ जनम दिन दिये जनम देखे थोड़ी देर जदों ओ वड़ा हुंदा है ते अपने आपनो वक अपने आपनों बच्चे तों ओले कर दिन दिये इसलिए के बच्चे नो मेरी एहमियत दा पता लगे के माँ दा ओदे जीवन वेच की स्थान है पर माँ तो बगेर एक कडीना जीन दा जिरा सवाल है ओबच्चे दे मान विच है के हर बिन नीद पूख को कैसी कापड तन ना सुखावए ओदी हालत ओजन दी है के अपनी माँ तो बिना जाओ सब मालक तो बिना उन्हों अपने तानते पाई होए कपड़ी भी सखोंदे नहीं क्योंके उन्हों उस चीज़ दी लोड है तो फिर पुकार उठदा है फिर उख केंदा है के आओ प्यारे आओ हर मेरे नाल आके मेरे कार आके मैंनो मिलो मेरे हिर्दे कार विच वासा करो परन्तु ए जरा असी जरा विशोड़ा है जरा संजोग ते वी जोग है ए जरा परमातमा दे वल्लों पाया होए के मनोखनो इस गालदा एसास हो जावे पार कुंट दैदिस प्रम्मे ठाक आए प्रब की साम असी अपने करमा करके उस परवदगार दे नालों विचड़े होए है क्योंके दोस असी अपने केवल करमा नो दे रहे हैं कत्त कर्म कमावने दोस ना काहू जोग परमे शर्ते पुल लिया व्यापन सब्बे रोग जद नो अपने नाल मिलो साड़ा मेल तो हड़े नाल होए फिर जरा अगली जरी बक्ष शोरिया गुरू साब केंदें तू सुन किर्त करमा सुख सहमा देशू तू पला हर रचना तेरी क्यागत मेरी हर बिन करीना जीमा प्रेबाज दुहली कोई ना बेली गुर्मक अम्रत पीम के तेरे तों बिना मेरा कोई सहारा नहीं में नो तू आपने नाल जोड़ लें पस उस जोड़ण दा जोब वसीला ए एक नायका है बारा मां देवेच एक जरी आउरत है जरी सुहागने ओपने सुहागनालों विछडी होई है ते ओजरा विषोड़ा है ओदे को लों असा जदो सावन दे महिने देवे चिकटावा चड़के ओंदियाने लोग खुशी नाल चूम दे रे जरे डड़ू ने ओवी अवाजां कट रेने मोरते पपीये भी बोल देने सारी बंसपती जेरी जेट दे महिने नाल तपके सड़ी होई सी जे जेरी तर्ती सी ओदे वी चो नमी जरी सी ओ दे त्पश ने सोख लई सी गर्मी दे नाल पूरी जरी कर नात है ओ तरा-तरा कर रही सी ते उसे तो बाज जदो सावन दे महिने वेच सावन सर्समना कणवर शेरूत आये के सावन दे महिने दे विच जदो कालियां क टामा चड़के हैं जदो बारश उन्दी है दे जिन्ने मी बंस पती ये खुशी नाल चुम दी है ते जीरी औरत है जीरी औरत अपने पती नालों विशुड़ी होई है ओए पुकार कर दिये के कार आओ प्यारे दूतर तारे तुद भी अडना मोलो कै के तेरे तो बिना मेरा कोई मोलो कै खोटी 24 जिन्ने में चार पैसी जन्ना में मेरा मोल नी के कार आओ प्यारे मेरे कार आके वासा करो क्योंकि तड़े तो पिना जेड़ा हैगा मेरा इस दुनीया देऊ ते कोई मोल नहीं जनों तुसी मेरे कोल आ जाओगे ते मेरे तड़े नाल ही मेरा जड़ा सतकार है इस दुनीया देविच होएगा ते एजरी औरत है एक कुद्रत दे अपने मांदिया हो देगया पर विर्दिया ने वäreस्पधी देविच जो जो कुछ भापरदा प Gradar ओए उसनों हडा आके एक बिर्हा देविजो जोग विच विलकदी पअई तड़ देगया गल की है कि मैं अपने उस प्रीतम नो मिलने जेदे कोलों में विश्ड़ी होई हैं जेरे 12 माह है उदे विच दो पातर में जिवें पहला दस्या है के नाइक ते नाइक खसम है ते नाइक इस संसार दा हार एक जीव है गुरु साब ने गुर्बानी दे विच केवल जडियां फीमेल ने उनना नू औरत नी क्या पाव के म और सारियां दियां सारियां ओदियां इस तरियां ने ते हरक जेरा जीव है उस अकाल पुरुखनों मिलन दे लई तड़ पदा है ते जों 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 महिने बीदे जान दे ने जों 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 अगला जेरा मौसम चेंज उंदा जान दा है ते हों ते हों जेरी ओदी बेबलता और वादी जान दिए सावन दे मिहिने वेच भी ओ थड़फदी आइ ते पादोएं दे मिने केंदी पादोएं परम पुनानियां केंदे पादोएं तो मतलब है पाप लास दोएं कि मैं दोएं पासे उल्ज गई कि मैंनू पता नहीं लाग रहा कि मैं केड़े पासे जावां एथे मेरा जिरा दुबीदा है ओनू हाल करो के मैं एक पासे संसार वेच ग्रास गई यां ते दूज़े पासे मैं तेरे वाले पासे लगी यां मैंनू रस्ता दसोँ पादोएं परम पुनानियां दूज़े लगा हेत लाख सिंगार बनायां कार्ज नाहीं केत केंदे जिन कैंदे में नू कैंदे के लिए पूत है पूत कह के मैंनो कर तो बाहर कड़्या जाएगा ते गरुर्ण साब जी इसनु बारा महिने दी बाणी है ओदे विछ और दी बहबलता ब्यान कर देने के खसम तो विषुड के की हाल होंदा परन्तू जैरे साथ संग विछ जान देने संगियां दी संगत कर देने जेरे संगत विच जाके गुरू दे शबदनु जापदेने उना दे उते हाड़ते जेड़ती असाड तपन्दा तिस लगे हरना जिनना पास असाड़ता महिना हाड़ता महिना तपन्दा उननु लगेगा जिनना दे पास पर मातमा दा नाम नहीं है प्रन्तु जित दिन बेदे बिनसिसी तितवेले कैसर प्रेत पकड़ चलाएं दूत जम किसे ना देनी पेत जेरे दूत ने वो सानु पकड़ के ले जानगे तो ए पेत किसे नू नहीं देनगे किते पकड़ के लेके जारे ने इस कार के हे प्राणी तू जो इस संसार दे विच आया है प्राणी तू आया लाहा लैन लगा कित तक फकड़े सब मुकदी चली नैन के जरी रैन सानू मिली सी जरा दिन गवाया खाए कर रात गवायी सोए हीरे जैसा जनम साख कोड़ी बतले जाए के जरा इसानू जनम मिली आया है उसी कोड़ियां दे पा उनू बतीत कर दे पैया यह जरे बारा माँ बाणी जरी ओंदी एक एक महीना जरा है चेत दे महीने तो किर्त तो शुरू होया के इसी कर्मा करके विष्षुड़े आँ चेत नू मिने चो गविंद नू अरादन दी गाल चली है पर दुबीदा मान दे विच चली आ रही है दुबीदा जन्हों दूर होएगी क्योंके जिननी देर तक दुबीदा ऐसाड़े मान वेच उन्हीं देर तक आसी टेक नी सकते टेक सिर्फ एकते हों दी है जर्ज़नों एकते उत्ते जाके पहुंच देयां फिर आसी उस कार्द दे नेडे जाने हैं जरी कुद्रत है इस अनू उस परमातमा दा एक दर्स दिखों दी है सरगून आप निर्गुन आप सर्गुन भी ओही कला तार जिन सगली मोही इस बारा महा बानी दे वेच बारा महा बानी दे वेच परमात्मा दे दोवास रूपा दा वर्नन है निर्गुन ते सर्गुन जिननी ब्रैस्पती दा वर्नन इस बानी दे वेच आया है और सर्गुन रूप है ते जेड़ा ओदा नाम जपना है औनों सिमरना है ए ओदा निर्गुणवादी रूप है एस बाणी दे राही जेड़ा मनोख है उस परमात्मा दे रस्ते दे उत्ते चलदा होया ओदे नेड़े जेड़ा है पहुंचदा है क्योंके जिन्नी देर तक ओदे ओदे नजदीक नहीं ओदी कुद्रत नों नहीं नहारेगा जदो कोई भी पेगंबर इस तर्ती दे उत्ते जनम लेंदा सी ते ओद्रत दे नेड़े जानदा सी